से नहीं भी खेले, लेकिन बच्चों को उत्साहित करने के लिए, इंस्पायर करने के लिए, मोटिवेट करने के लिए वो खेलना शुरू किए हैं कि ताकि वो आने वाली नस्ल जो अभी जो नस्लें हैं वो देखें इस चीज़ को कि भाई असल मैदान में खेला जाता है, ना कि मोबाइल में खेला जाता है।
तो उसको हमारे खेलो इंडिया 2017 में एक लॉन्च की, किया है स्कीम। उस स्कीम के तहत हमारे सारे बच्चे खेलो इंडिया से जुड़ेंगे और जुड़ने के बाद हमारी जो गवर्नमेंट है, भारत सरकार जो खेल युवा कार्यक्रम खेल मंत्रालय है, उसको स्टेडियम निर्माण करना, खेल उपकरण देना और।
नई नए साल में?
Definitely, because uh, DPL means Dumri Premier League. It is the you know it is the purpose of DPL is to enhance the youngster player from my village and panchayat. And definitely, uh, I am a captain. I would like to see my boys from my village and panchayat. They play re- really, really good cricket, and I would like to see.
तो हम आपको बात करवाते हैं कोलकाता नाइट राइडर्स के कैप्टन से कि आज उनका मैच किसके साथ है और किस उम्मीद के साथ मैच खेलने के लिए पहुँचे हैं।
सबसे पहले तो शुक्रिया कि आप आए हैं और यहाँ पे जो प्रोग्राम आयोजित किया गया है, तो मैं ये मानता हूँ कि यहाँ पे गंगा जमनी तहजीब जो हमारा preamble we the people of India की जीती जागती एक एग्जाम्पल है, जिसके तहत, जिसके अम्ब्रेला में हम लोग ये सब खेल रहे हैं। तो ये चीज़ सबसे खूबसूरत लग रहा है। मैच कोई भी जीते कोई भी हारे, ये ये बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन जो सबसे ज़्यादा खूबसूरती है कि हर धर्म के लोग एक जगह पर यहाँ पर अलग अलग नाम से, भले ही ये आईपीएल के तर्ज पे हो रहा है और आई जिस तरह आईपीएल में नाम है कोलकाता नाइट जिसमें उसका जिसका मैं कैप्टन हूँ, इसी तरह और भी टीमें हैं, तो उसमें सारे लोग मिल करके खेल रहे हैं, बिल्कुल उसी का एक जीता जाता एग्जाम्पल है। लेकिन हर टीम यहाँ पर अपना बेस्ट करने के लिए उतरी है। और जहाँ तक मैं देख रहा हूँ, और आपने बात की है भी कि के के आर पहले ही से दिल में जगह बना बना चुकी है, तो एक होप है, उम्मीद है, और लोगों की उम्मीद की वजह से कि हम जीतेंगे ज़रूर।
अच्छा, कैसा आपको ये फॉर्मेशन गांव में असर करने का मिजाज आया कि इसको जो है गांव स्तर पर उतारा जाए डीपीएल को?
देखिए, एक तो सबसे बड़ी बात है, ये राजनीतिक मैं नहीं बता रहा हूँ, लेकिन कहीं ना कहीं लॉकडाउन का भी एक असर है कि अक्सर जो लोग जॉब पर पे थे और जो पहले से जॉबलेस थे, ज़्यादातर जॉबलेस ही हैं, तो अब वो लोग सब अब गांव में आए, सब इकट्ठा हुए। तो अब और एक जो सबसे बड़ी बात है कि आज आज का जो जनरेशन है कहीं ना कहीं मोबाइल में बंद है, और ये हेल्थ के लिए ठीक नहीं है। कहते हैं ना, health is wealth, prevention is better than cure. तो ये क्योर है वो तमाम जनरेशन के लिए कि ताकि ये जो आप खेलते हैं, जो आपको फिटनेस के लिए कहीं ना कहीं एक ऊर्जा उत्पन्न होता ही है। तो ये जो एक चीज़ है जो लोगों में, नौजवानों में इसको देख करके वो उत्साहित होंगे और खेलने की कोशिश करें, मोबाइल से बाहर निकल करके आएंगे और अपने उन लोगों को भी देखेंगे जो इसमें बहुत सारे ऐसे खिलाड़ी हैं जो खेल रहे हैं, जो कहीं ना कहीं कोई यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, कोई पीएचडी की तैयारी कर रहे हैं, जो कि काफ़ी दिनों से नहीं भी खेले, लेकिन बच्चों को उत्साहित करने के लिए, इंस्पायर करने के लिए, मोटिवेट करने के लिए वो खेलना शुरू किए हैं कि ताकि वो आने वाली नस्ल जो अभी जो नस्लें हैं वो देखें इस चीज़ को कि भाई असल मैदान में खेला जाता है, ना कि मोबाइल में खेला जाता है।
थोड़ा हम बात करेंगे कि जैसे कि आप गांव लेवल पर इसको लाए हैं, इसके लिए शुक्रिया है Mithila Dastak के माध्यम से भी। और जहां जहां ये मैच हो रही है वो एक साल हुई, दूसरी दो साल हुई, पुनः जो है उसको जो है समाप्त कर दी जाती है। तो क्या आप डीपीएल को जो है मधुबनी स्तर पर, जिला स्तर पर ले जाने का प्रयास करेंगे अपने गांव से?
पहली बात ये बता दूं कि इससे पहले भी हो चुका था एक नॉर्मल इसमें, लेकिन इस बार जो कोशिश जैसे कमेटी से जो खबर मुझे आई, ये बिल्कुल ये साल दर साल ये बढ़ता जाएगा। इरादा यही है, मजबूत इरादा है कि हर साल ये बढ़ता जाएगा। और और जिला स्तरीय जो क्योंकि जो अब मैंने आपको पहले ही बताया था कि चार प्लेयर यानी विदेशी जो दिया गया है वो कई कई डिस्ट्रिक्ट से अलग अलग डिस्ट्रिक्ट से आए हैं।
आउटर विलेजर, हम लोग विदेशी नहीं कहेंगे, आउटर विलेजर कहेंगे।
हाँ, ये कह सकते हैं, लेकिन असल जो यहाँ खेलेंगे एक जो मलंगिया पंचायत है।
आपके पंचायत में कितने आपके प्लेयर्स हैं जो आपके पंचायत के हैं?
मेरे पंचायत के सात प्लेयर है और हर टीम के जो चार टीमें जो खेल रही हैं तो सबके साथ साथ प्लेयर इसी पंचायत के हैं।
अच्छा,
बाकी चार चार जो है वो अलग अलग डिस्ट्रिक्ट से, सिर्फ पंचायती से नहीं है। तो ऑलरेडी ये डिस्ट्रिक्ट से बाहर जा चुका है।
आउटर डिस्ट्रिक्ट।
जी जी, ऑलरेडी ये डिस्ट्रिक्ट से ज़्यादा और ये फेमस भी हो चुका है और ये आगे साल दर, दर साल ये बढ़ता जाएगा। मैंने कहा ना कि बच्चों को इंस्पायर करने के लिए, मोटिवेट करने के लिए असल ये प्रोग्राम आयोजन किया जा रहा है।
जैसा कि भाई अपना नाम बताएं।
तारिक अनवर रहमान।
तारिक अनवर जी जैसा कि बता रहे हैं कि कोलकाता नाइट राइडर्स के कैप्टन भी हैं, जो जो अभी लॉकडाउन में जितने बच्चे एजुकेशन से अपना जो उनका लगाव था वो लगाव कम हो जाने के कारण ये आईपीएल के माध्यम से तो नहीं, लेकिन डीपीएल के माध्यम से वो बच्चों को इंस्पायर कर रहे हैं और खास खास करके वो इंगेजमेंट दे रहे हैं कि वो खाली जगह जो खाली समय जो है उनका वो इंस्पायर इस डीपीएल के माध्यम से होता रहे और उनका जो प्रतिभा जो है निखर करके आगे चले। तो ऐसे में आप डीपीएल को और आगे ले जाने के लिए प्रयास करेंगे?
ये सच है कि हो ना हो मैं अभी एज ए प्लेयर खेल रहा हूँ, लेकिन ये हो ना हो कि मैं खेलूँ ना खेलूँ ये कंफर्म नहीं है, वो मेरे हेल्थ पे डिपेंड करता है, मेरे वक्त पे डिपेंड करता है। लेकिन ये तय है कि इस चीज़ को हम आगे ले जाने में पूरी कोशिश करें, क्योंकि ये हमारे जनरेशन का मामला है, ये हमारे पंचायत का मामला है और हमारे बच्चों के फ्यूचर का मामला है।
बहुत बहुत धन्यवाद। और हम आपको कवरेज करके दिखा रहे हैं, शायद लाइव भी दिखाए हैं, तो निश्चित रूप से आप हमारे चैनल को देखिए और आपको ये अच्छा लगे डीपीएल तो निश्चित रूप से सपोर्ट कीजिए। ये तमाम युवाओं का ये एक प्रकार से इंस्पायर करने के लिए क्रिकेट का जो आयोजन है डीपीएल, बिल्कुल इस पंचायत के लोगों के द्वारा किया जा रहा है। और इस प्रकार से बच्चों में जो उनकी प्रतिभा छुपी हुई थी उनको निखारने का काम करने का काम जो है डीपीएल के माध्यम से तमाम यहाँ के युवा जो बाहर से गांव आ चुके हैं, अभी उनको कोई काम नहीं सूझ रहा है या ऐसे में डीपीएल को मजबूती देने के लिए इनका जो योगदान है बहुत ही सराहनीय है। तो आप देख रहे हैं कि ये किंग्स इलेवन पंजाब के कैप्टन हैं और इनसे पूछना चाहेंगे कि आप यहाँ जो मैच खेलने के लिए आए हैं किस उम्मीद से आए हैं, तो हम बात करेंगे। क्या नाम है आपका?
देखिए, मेरा नाम फ़हीम अहमद है और मैं किंग्स इलेवन पंजाब का कैप्टन हूँ। हम लोगों ने पहले टॉस जीता और पहले फील्डिंग करने का फैसला किया। 119 रन हमारे अपोजिशन ने लगाया है, 120 रन चाहिए हमें और हम लोग पॉजिटिव माइंडसेट से क्रिकेट खेल रहे हैं।
तो क्या लग रहा है कि ये मैच जीत करके जो है सो आप दर्शकों को, को जो आपके चाहते हैं उनको जीत करके जो है सो तोहफा देना चाहते हैं नई नए साल में?
Definitely, because uh, DPL means Dumri Premier League. It is the you know it is the purpose of DPL is to enhance the youngster player from my village and panchayat. And definitely, uh, I am a captain. I would like to see my boys from my village and panchayat. They play re- really, really good cricket, and I would like to see all those players, those who are playing cricket here. Uh, I want I, I want to win the match.
Yes जैसा कि आप दिखाना चाह रहे हैं कि क्रिकेट जो है सो आईपीएल भी होता है और यहाँ आप डीपीएल के माध्यम से क्रिकेट खेलने के लिए आए हैं, तो ऐसे में आप किस रूप से देख रहे हैं इस मैच को?
Uh, सॉरी?
जैसा कि क्रिकेट मैच आईपीएल भी हो रहा है देश नेशनल स्तर पर और यहाँ गांव स्तर पर आप डीपीएल को फॉर्मेट किए हैं, तो ऐसे में आपकी गांव के प्रतिभा या आपके खिलाड़ी की प्रतिभा जो है किस प्रकार से निखर के आएगी सामने?
मैं चाहता हूं कि यहाँ पे लोग डीपीएल खेलें और आगे चल के बिहार को रिप्रेजेंट करें, डिस्ट्रिक्ट खेलें, आईपीएल में जाएं और जो बहुत लकी प्लेयर होगा इंडिया को भी रिप्रेजेंट करेगा, तो होपफुली इसीलिए कराया गया है।
डुमरी प्रीमियर लीग डीपीएल का आयोजन पंचायत स्तर पर डुमरी गांव में हो रही है और ये फील्ड बहुत ही अच्छा खासा है, लेकिन खेल के दृष्टिकोण से जो डेवलपमेंट होना चाहिए उतना नहीं है। लेकिन डिस्ट्रिक्ट स्तर पर भी आ, सर से आग्रह करेंगे कि जो यहाँ आयोजन की गई है इसको जो है जिला स्तर तक ले जाने का काम करेंगे। तो ऐसे में इस खेल को सर किस रूप में देख रहे हैं?
ये इस खेल को मैं जिला प्रशासन मधुबनी के तरफ से एक ग्रास रूट का मैं खेल देख रहा हूँ। यहाँ के बच्चे हमारे जो नेशनल लेवल पे बच्चे जाएंगे, स्टेट लेवल पे बच्चे हमारे जाएंगे, जो हमारे ग्रास रूट से जब बच्चे जाएंगे तो उसको हमारे खेलो इंडिया 2017 में एक लॉन्च की, किया है स्कीम। उस स्कीम के तहत हमारे सारे बच्चे खेलो इंडिया से जुड़ेंगे और जुड़ने के बाद हमारी जो गवर्नमेंट है, भारत सरकार जो खेल युवा कार्यक्रम खेल मंत्रालय है, उसको स्टेडियम निर्माण करना, खेल उपकरण देना और उसको ओलंपिक के लिए तैयार करना इसका मेन मकसद रहा है।
सर अपना परिचय बताएंगे।
मेरा नाम है विजय कुमार पंडित, खेल पदाधिकारी, मधुबनी, दरभंगा।
जैसा कि सर ने आश्वस्त किया है कि ये जहां ग्रामीण क्षेत्रों में एक ग्रास रूट का ये खेल है और यहाँ से इसको जो है सो आगे बढ़ाने का काम करेंगे। तो ऐसे में सर प्रतिभा जहां मोबाइल के क्षेत्र में बच्चों उलझते जा रहे हैं, वैसे खेल जहां क्रिकेट है, वॉलीबॉल है, फुटबॉल है, ये बास्केटबॉल है, ये तमाम खो खो है, ये खेल सब जो लोगों के बच्चों के बीच से छूटता जा रहा है और उनकी जो मनोदशा है मानसिक रूप से शारीरिक रूप से कमज़ोर होता है। तो ऐसे में खेल पदाधिकारी होने के नाते हमें किस प्रकार से आप देख रहे हैं कि इसको भी आगे बच्चों तक पहुंचाने का काम करेंगे?
खेल एक जीवन का साधन है, अगर जीना है तो खेल जरूरी है, इसके लिए स्वस्थ रहना है तो खेल जरूरी है। और खेल के माध्यम से हमारे जो बुजुर्ग हैं, बच्चे हैं, नेशनल लेवल पर जाएंगे, उसके बाद हम मेडल प्राप्त करेंगे हमारे।
और संसाधन का अभाव होने के बावजूद भी जो यहाँ बच्चे जो खेल नहीं पाते हैं या उनकी प्रतिभा निखर नहीं पाता है, तो ऐसे में प्रशासनिक व्यवस्था किस प्रकार से दुरुस्त करने जा रहे हैं ताकि ग्रामीण बच्चों का या सुरूर इलाका का बच्चा जो है सो उसका प्रतिभा निखर सके?
हमारी गवर्नमेंट है बच्चों के लिए खेल उपकरण हो या खेल मैदान के अवसंरचना का निर्माण हो, हमारी गवर्नमेंट खड़ी है। हमारा गवर्नमेंट का ऐलान है कि मेडल लाओ और नौकरी पाओ।
तो जैसा देख रहे हैं कि ये डीपीएल डुमरी पब्लिक लीग जो फॉर्मेट किया गया है बहुत ही अच्छा है। सर ने भी आश्वस्त किया कर दिया है कि यह कार्यक्रम डिस्ट्रिक्ट स्तर तक ले जाएंगे। बच्चों में जो प्रतिभा जो नहीं निखरी है या, या उनका प्रतिभा कहीं ना कहीं किसी प्रकार से रुका हुआ है, उनको निखारने का काम करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।